हेलो दोस्तों, वेलकम टू अनलिमिटेड एजुकेशन, मैं हूँ अविनास कुमार और RRB ALP पेपर 2 में बेसिक साइन्स एंड इंजीनियरिंग में मैं आप लोगों के IT लिटरेसी की क्लासिस लोगा ठीक है, IT लिटरेसी का आज पहला क्लास स्टार्ट होगा और ये चप्टर 7.1 है और अभिजीत सर आप लोगों का चप्टर 6 ले रहे हैं तो आपका एक साथ बेसिक साइन्स एंड इंजीनियरिंग में दो-दो चप्टर साथ साथ चल रहे हैं, ठीक है तो सबसे पहले IT लिटरेसी क्या होता है और इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे ये जान लेते हैं देखो, IT लिटरेसी, लिटरेसी का मतलब तो आप सबको पता है कि भाई, पढ़ना, लिखना थोरा बहुत समझने आना चाहिए उसी को हम लोग लिटरेट पर सर बोलते हैं, अब आगे IT लग गया है, ठीक है, यहाँ पे कम्प्यूटर वर्ड आ गया है तो इसमें होता है क्या है, देखो, किसी अनपढ़ आदमी के सामने या किसी बुजूर्ग आदमी के सामने जिसको कम्प्यूटर के बारे में कुछ नहीं मालूम है कम्प्यूटर रख दो, इंटरनेट लगा दो, उसको कुछ समझ में आएगा, नहीं न लेकिन अगर आप पढ़े लिखे हो, कम्प्यूटर लिटरेसी का मतलब क्या है, यह चीज़ समझो आप क्या कर सकते हो, उसको कम्प्यूटर दे दिया जा उसको प्मप्यूटर से रिलेेटेड कुछ बेसिक ग्यान उसके पास हो, थिक है computer related वो कुछ काम कर सके generally office में कलरक होता है कोई भी जो data handler होता है ये सब का काम वो लोग को हम लोग IT literate बोलते है computer literate बोलते है तो सबसे पहले हम लोग इस topic में क्या क्या पढ़ेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ आप लोग copy ले लो और थोड़ा note करना चालो करो क्योंकि इसमें concept वाली बहुत कम चीज़े आएंगी काफी चीज़े आप लोगों को रटना परेगा full form रटना परेगा क्या होता है कुछ history रटना परेगा कुछ चीज़े जैसे Excel, Microsoft Excel का shortcut क्या होता है Microsoft Word क्या होता है वो सब चीज़े मैं आप लोगों को सिखाऊंगा और सिर्फ railway के लिए नहीं आप लोगों के real life में भी ये चीज़ आप लोगों को पता होना बहुत जरूरी है ठीक है आप लोगों को real life में ये काम करेगा मैं खुद computer science engineer हूँ और computer literate होना कितना important है ये आप लोगों को मैं धीरे-धीरे करके बताऊंगा ठीक है तो पहले इस chapter का content आप लोग देखलो आप लोग इसमें क्या-क्या पढ़ोगे देखो सबसे पहले आप लोग computer की history पढ़ोगे computer क्या होता है computer में क्या-क्या parts होते है अभी तक computer का history क्या है मतलब 1930, 1940 में कैसे चालो हुआ था फिर कैसे क्या-क्या system आए फिर कैसे-कैसे develop हुआ computer इस पे आप लोगों को theoretical रटा-रटा या question कुछ होंगे 5-6 वो मैं आप लोगों को बता दूँगा और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे उसके बाद हम लोग धीरे-धीरे presented computer प्याएंगे कुछ hardware, कुछ software यह सब क्या होता है वो मैं आपको धीरे-धीरे बताते जाऊंगा ठीक है? और एक और चीज देखो यह आपका इसका syllabus क्याना unlimited है ठीक है? बहुत सी चीज़े हैं जो आपके लिए irrelevant है लोगों को रट लेना होगा वो कोशन आप लोगों को direct पूछे जा सकते हैं ठीक है? तो चलिए आगे बढ़ते हैं देखो सबसे पहले आप लोगों का आता है definition ठीक है? तो definition एक बढ़ देख लो definition बोल रहा है आपका what is a computer? computer क्या है? an electronic device for storing and processing data according to instruction or commands ठीक है? ये चीज़ अभी लिखो मत क्योंकि मैं बताता हूँ इसके 50 definition होता है computer के ठीक है? ये आप लोगों के समझने के लिए बस मैंने कहीं से लिखा है ठीक है? तो बोल क्या रहा है ये? कि computer क्या है? एक electronic device है ठीक है? electronic device है जिसका क्या होता है? वो data को movie store करते है न? गेम खेलते है न? तो वो data का store कर रहा है आप अपना picture उसमें डालो या कोई movie डाल दो तो वो store करने का काम कर रहा है ठीक है? संग्रह कर रहा है ठीक है? और उसके बाद उसको वो process करता है जैसे अगर कोई आप game डाल दो या कोई copy कुछ आप लोगों को लिखने का मने जैसे मैं अभी ये file पर देख रहो ये चीज लिखा लिखा न? मैंने definition लिखा न? परिभासा computer का hardware का software का मैंने लिखा न? उसके बाद मैं इसको process कर रहा हूँ न? मतला आपको दिखा रहा हूँ मेरा मन करेगा तो मैं यहाँ पर underline कर दूँगा मेरा मन करेगा तो मैं यह underline हटा दूँगा तो मैं क्या कर रहा हूँ? process कर रहा हूँ यह जो data है मैं उसको store कर दिया मैं आप लोगों का video बनाऊंगा उसके बाद यह video को क्या करूँगा save कर दूँगा तो मैंने process किया न? इसको store किया न? तो computer क्या कहता है यह आपका एक definition हो गया इसी को घुमा फिरा के एक दो definition पुछेगा आप लोगों को ऐसे कहेगा कि what is a computer? ठीक है? चार definition देदेगा या normally कहेगा कि an electronic device for storing and processing data according to instruction or command is called option में रहेगा क्या रहेगा? computer रहेगा और क्या? TV freeze washing machine ऐसा करकी कुछ option देदेगा ठीक है? तो वहाँ पे आपको वो समझना है अब देखो अगर computer आ गया न? तो computer के दो part होते है ठीक है? एक को बोलते हम लोग hardware और एक को बोलते हम लोग software ठीक है? नाम से देखो hard और soft ठीक है? यह तरह tricky है मैं आप लोगों को समझाता हूँ hardware के बारे में क्या बोला गया? the physical component of a computer is called hardware पतला computer का physical component होता है उसको hardware बोलते है software क्या हो गया? non physical component of a computer उसका काम क्या होता है? वो generally information handling करता है ठीक है? तो computer का दो part हो गया, एक हो गया hardware और एक हो गया software ठीक है? आप लोगों को exam में direct question आएगा कि इन में से क्या hardware है? इन में से क्या software है? which one of the following is hardware और software? तो आप लोग कैसे कैसे समझोगे? इसका मैं एक तरीका बदा देता हूँ, आप लोगों को परिभासा याद करने की ज़रत नहीं है देखो, जिस चीजों को आप हाथ से उठा सकते हो पटक सकते हो, फोड सकते हो खुद से जिस पर कुछ काम कर सकते हो उसको हम लोग hardware बोलते हैं जैसे, जैसे mouse mouse हम पकरे मन किया तो पटक दिये, फोड दिये ठीक है, mouse में बैटरी लगाए, हटाए क्या हो गया आपका, hardware हो गया मेरे computer का screen क्या हो गया ये, hardware हो गया computer में जो आपका keyboard होता है बटन दबा रहे हो, हाथ से कर रहे हो न वो क्या हो गया, hardware हो गया लेकिन software क्या हुआ बताओ जैसे मैं ये presentation बनाया हूँ, आप लोग के लिए जो वीडियो मैं ये बनाया हूँ, ये क्या है software है, इसको आप हाथ से कुछ कर सकते हो software आप हाथ से छू सकते हो नहीं, ये computer के अंदर ही process होता है, computer के अंदर ही चलता है, ठीक है, तो आप लोग ऐसे समझोगे कि ये software है Microsoft Word हो गया कोई computer game हो गया कोई text file हो गया समझे रहे है, mobile में जो application होता है वो सब क्या है, वो सब software है ठीक है, क्यों कि उसको आप लोग हाथ से कुछ कर सकते हो, नहीं कुछ कर सकते हो, वो physical part नहीं है वो non-physical part है ठीक है, तो आप लोग को मैं question करवा, करवा कहीं जएदा अच्छा से clear कर पाऊंगा, ठीक है चलो, आगे चलते हैं, computer का आप लोग कुछ component देख लो देखो, ये basic computer devices है ये आप सब को पता होगा, ठीक है क्या होता है, ये चारो ये क्या है, जैसे, ये आपका monitor है computer ये laptop का जो screen होता है उसको हम लोग बोलते है monitor ये क्या है, आपका hardware devices है CPU, इसको हम लोग computer का brain भी बोलते है ठीक है, दिमाग, ठीक है इसको brain of computer बोलते है ये सब चीजे लिखना चाहो तो लिख सकते हो direct बहुत famous question है कि which one of the following is brain of computer option मेरा है का CPU, keyboard, mouse, monitor, printer तो आपका CPU brain है CPU का full form ही होता है central processing unit उसका काम ही है data को process करना उसमें कुछ जोर घटाओ करना और उसके बाद उसको output देना ठीक है, इसलिए CPU को brain बोलते है जैसे हम लोग अपना brain से काम करते है ना सोचते है ना कुछ ठीक है, ये आपका हो गया keyboard कोई भी लिखने का काम आप लोग करते हो, टाइप करते हो ना इसी पर करते हो ना, ये हो गया आपका keyboard mouse आपको पता ही है जिससे आप लोग computer के monitor पे इधर से उधर क्लिक करते हो, जैसे ये ये देख रहे हो ये मेरा cursor जो देख रहे हो, ये मैं mouse से इधर से उधर जा रहा हूँ प्रिंटर, आप लोग कोई चीज प्रिंट आउट निकालना होता है, वो प्रिंटर हो गया, इस सब basic devices है, आप सब को पता होगा, बट मैं एक बार go through कर दिया हूँ, ठीक है चलो, अब एक चीज हम लोग important चीज देखते हैं, वो होता है, input and output device, ठीक है, पहले क्या होता है, ये देखो, input device क्या होता है न, जिससे हम लोग computer के अंदर जाते हैं, ठीक है, computer के अंदर कोई हम लोग data डालते हैं, जैसे ये मेरा monitor हो गया न, तो हम लोग type करेंगे, हम लोग computer में ABC लिखना है, ABC लिखना है, ठीक है, तब computer में हम लोग क्या करेंगे, यहां पे हम कहीं A पे click करेंगे, यहां कहीं B पे click करेंगे, यहां पे कहीं हम C पे click करेंगे, है कि नहीं, तो हम लोग क्या कर रहे है, keyboard पे दवार है, तब लोग वो computer में wire के जरीए जा रहा है, तो यहां पे लाना है तो आप लोग क्या करोगे माउस से इसको यहां पे पकरोगे लेफ्ट बटन या राइट बटन जो होगा अकॉर्डिंग लिए वह दबाओगे और खीच के नीचे लाओगे न तो यहां पे माउस हो गया आपका इनपूट डिवाइस ठीक है जहां से आप लोग इनपूट करते हो कुछ डालते हो अब देखो कंप्यूटर पर आप बहुत अच्छा कोई लेटर लिख दिया ठीक है अब आप चाहते हो या कोई फोटो बना लिए अब चाहते हो कि उस फोटो को हम निकाले ठीक है आप लोग रिज्यू में लिखते हो या कोई चीज डॉक्यूमेंट करते हो या कोई फॉर्म भरते हो तो साइबर कैफे जाकर निकलवाते हो ना तो आपका क्या होता है कंप्यूटर में वह लेता है पेंट ड्राइब से डेटा और प्रिंटर से वह निकालता है ठीक है तो आपका प्र ठीक है ये सब पर direct mcq multiple choice question आप लोगों को आ जाएंगे कि इन में से क्या input है क्या output है आप लोग या तो रट लो और अगर नहीं रटे हो तो कोई बात नहीं आप लोग वहां पर सोचना कि भाई हम लोग इससे क्या करते हैं अगर उस चीज से आप लोग कुछ करके computer के अंदर जाते हो तो वह हो गया input और computer से कोई चीज निकालते हो जहां पर तो वह हो गया आपका output तो चलो एक बार हम लोग गो थूरू करते हैं इंपूट डिवाइस माउस माउस इंपूट होता है क्यों क्योंकि माउस से आप लोग क्या करते हो कॉपी पिस्ट करते हो ना इधर से उधर जाते हो नो कोई चीज सेलेक्ट करते हो न यह हो गया आपका input device keyboard में आप लोग ABC दबाते हो तो आपका monitor पर एबी से print होता है ना ये भी हो गया input device webcam देखो कल ही मैं वीडियो को लिंग कर रहा था तो आपका computer के आगे जो laptop में छोटा camera लगा होता है जिसको हम लोग webcam बोलते हैं वो क्या करता है आपका photo खीचता है ना और उसको computer में डालता है ना और वो photo फिर आपका internet के जरिये कहां जाता है आप लोग जिससे बात करते हो उसके पास जाता है तो ये भी हो किया आपका input device touch screen touch screen laptop तो commonly आप लोग यूज नहीं करते हैं हम लोग middle family के लोग जो बहुत अमीर लोग होते हैं वो लोग touch screen laptop भी यूज करते हैं जैसे mobile में तो सब कोई अब touch screen यूज करते हो नो तो हम लोग उंगली से क्या करते हैं उंगली से कोई app को touch किये यह होता है ना तो आप खुलता ह रहे हो कि भाई हमको यह चीज सेलेक्ट करना है तो वह आपका क्या हो गया input device ठीक है उसी तरह joystick हो गया joystick आप लोगों को नहीं पता है क्या होता है मैं बताता हूं joystick क्या होता है जैसे गारी का steering wheel होता है न वैसा ही joystick दिखता है आप लोग अभी बच्पन में हम लोग छोटे थे 6 class 5 class में पढ़ते थे तो computer game चलता था school के बाहर तो joystick से हम लोग वह फाइटिंग वाला game खेलते थे आप लोगों के याद होगा एक बार मैं खेला था बहुत मार पडितियार तो joystick से हम लोग कुछ नहीं करते हैं वह computer को दाएं बाएं किधर भागना है हवाई जहाद जो करते हैं वह joystick होता है microphone क्या होता है जैसे मैं अभी recording कर रहा हूँ न तो अपने earphone लगा के रखा हूँ तो earphone में एक छोटा सा वह जहां पर volume control होता है उसी को microphone बोलते है या आप लोग का headphone होता होगा headphone कुछ ऐसा होता है तो उसमें एक ऐसा निकला हुआ रहता है ठीक है जो आ आपका text आप लोग जो बोल रहे हो वो चीज को वो record करता है voice को और वो computer में भेजता है तो वो भी क्या होगे आपका input device optical pane यह जो मैं sign कर रहा हूँ न यह draw कर रहा हूँ न एक मेरे पास अभी pane मैंने खरीद के रखा हुआ है इससे मैं मेरे पास एक slate जैसा दिया हुआ है और मैं उस पे कुछ लिखता हूँ तो वो screen पे लिखाता है तो यह भी एक input device हो गया तो देखो जो चीज आपको समझ में आ रहा है वो तो ठीक है जो नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग बस देख लेना कि इसके मदद से आप लोग क्या करते हो अगर computer के अंदर कुछ डाल हो तो वो आपका हो गया input और computer के बाहर कुछ निकल रहा है तो वो हो गया आपका output output में भी देख लो कैसे समझो के monitor स्क्रीन जो होता है लैपटॉप का उसे क्या होता है आपको कुछ देखता है न जैसे मैं आपको जो ये वीडियो बनाकर भेज रहा हूं आप इस क्रीन के सारे देख रहे हो ना मतलब computer आपको दे रहा है तो वो हो गया आपका आउट्पूट इस speaker से क्या होता है sound निकलता ह तो वो हो गया output प्रोजेक्टर से क्या होता है प्रोजेक्टर से light का ray निकलता और सामने परदा पर कुछ movie या जो भी चलाना होता है वो चलता है तो वो हो गया output हेडसेट क्या हो गया कान में लगाके रख्यों कोई आपको आवाज सुनेगा जैसे मैं बोलूंग और मेरा आवाज नहीं सुनाई देगा तो आप लोग क्या करते है यह फोन लगा और वॉल्यूम तेज करोगे न ठीक है प्लॉटर कुछ प्लॉट करने के काम होता है तो यह ह lukun input device और out put device clear हो तर के कुछ चीज होता है जिस जो input का भी काम करता है और ओट Output का भी काम करता है ऐसा पूछ सकता है जैसे इसका example मैं बता दीता है आप लोगको paint drive आप लोगको पता है सबको पता होगा paint drive से हम लोग क्या करते है एक laptop अपने laptop या computer में कोई सामान लिए और copy किये और वही pen drive लेकर हम लोग cyber cafe गए और बोले कि भईया इसका print out निकाल लो तो देखो pen drive आपका input का भी काम कर रहा है output का भी काम कर रहा है आप चाहो तो कोई चीज pen drive के अंदर भी डालते हो और उसके बाद उससे निकाल ले तो तो जो input और output दोनों का काम करे न वो हो गया आपका input और output दोनों में आ जाएगा ठीक है हम लोग जब mcq करेंगे न multiple choice question तो ऐसका बहुत सारा example दे देंगे यह जो example मैंने आप लोगों को अभी इतना बताया यह सब basic basic example है ठीक है तो आप लोग यह सब लिख सकते हो अब देखो इसको समझने का एक और तरीका है वो मैं आपको computer के parts में बताता हूँ देखो यह मैंने computer का यह हो गया एक simple diagram बोलो ठीक है CPU को मैंने brain बोला था न क्यों कहते हैं इसलिए कहते हैं क्योंकि यह ऐसे देखो keyboard keyboard से आप लोग क्या करते हैं कुछ टाइप करते हैं ABC माउस से क्या करते हैं आप लोग ड्रैग ड्रॉप कुछ भी करते हैं ऐसे 50 तरह के input होंगे scanner होंगे जैसे मैं पेन से कर रहा हूं वह होता है अब देखो मैं पेन से जो ही ऐसे किया न लिखा न तो यह मेरा पेन ठीक है और यह मेरा input device या नहीं जिस slate पर मैं लिख रहा हूं यह कहां गया यह अंदर गया ठीक है अब अब इसके आगे क्या होता है computer में जो होता है CPU होता और एक memory होता है memory मैं आके बताऊंगा RAM करके होता है रोम करके होता है hard drive करके होता है यह सब चीज करके होता है तो वह record करता है मेरा data को ठीक है और मैं कैसे जैसे मैं circle घुमाया तो कैसे घुमाया इस तरफ से घुमाया या इस तरफ से घुमाया यह सब चीज को वह remember करता है ठीक है और उसके बाद वो चीज को वो screen पे जैसे मैं यहाँ पे slate पे लिख रहा हूँ लेकिन screen पे हो रहा है और वो चीज आप लोग देख रहे हो अपने monitor पे ठीक है तो ऐसे computer काम करता है वो input लेता है यह सब हो क्या input ठीक है उसको computer process करता है ठीक है हम लोग के पास लैप्टॉप है तो लैप्टॉप है बहुत छोटा CPU करके होता होगा लेकिन जब computer में तो आप लोग सब पार्ट तो गौर से देखते हो क्या होता है CPU CPU यह होता है यह देख रहे हो यही आपका CPU होता है तो वो आपका process करता है कि आप क्या कर रहे हो और उसके बाद वो monitor पे दिखाता है आप लोग को print निकालना है तो आप लोग यहाँ पे मालनो other input में क्या होगा कोई data होगा वह हम लोग अंदर print के लिए क्लिक करेंगे CPU बोलेगा कि भाई print करने के लिए यह बोल रहा है और वो printer को बोलेगा कि चल प्रिंट कर प्रिंटर क्या करेगा आपका जो भी आपको प्रिंट करना है वह प्रिंट आव निकाल देगा ठीक है आपनों कोई music चलाना होगा तो क्या करोगे तो mouse यह mouse से music वाले folder पर जाओके और click करोगे वो क्या करेगा अंदर जाएगा CPU समझ जाएगा कि भाई इसको गाना सुनने का मन है तो वो memory से वो गाना निकालेगा और वो गाना speaker में चला देगा और speaker वो गाना चलेगा और आप dance करोगे तो ऐसे करके हम लोग का computer काम करता है ठीक है चलो अब hardware और software के बारे में जो मैंने बताया है तो थोड़ा से इसको ध्यान से देख लो कैसे क्या होता है देखो hardware के बारे में तो मैंने आप लोगों को पहले ही slide में बता दिया कि क्या होता है वो physical part होता है जिसको आप लोग हाथ से छू सकते हो physical होता है ठीक है वो physical होता है the brain of the computer or central processing unit is called what तो आप लोग मारोगी brain of computer ऐसा करके question होगा तो यह line याद कर लो या लिख लो monitor क्या हो गया तो वो screen हो गया जो आपको display करता है जो मन है वो आपको display करता है जैसे हमको मन है मालो पिछला slide देखने का तो हम पिछला slide पे click कर दिये तो monitor मेरा पिछला slide दिखा दियाना अगला slide पर हम लोग वापस आना है तो click किये तो monitor मेरा अगला slide दिखा दियाना mouse माऊस क्या करता है a device that can be used to move around and computer screen तो पिछला slide पर हमको जाना था तो हम क्या किये mouse को पिछला स्लाइड पर लेकर गए और क्लिक किये ठीक है इसी में एक टच पैड होता है देखो लैप्टॉप में माउस के साथ साथ एक टच पैड होता है ठीक है लैप्टॉप का जो एक कीबोड होता है उसके जस्ट नीचे आप लोगों को दिखेगा जहां पर आप लोग उंगली से ठीक है स्लाइड करते हैं तो वो माउस जैसा काम करता है ठीक है उसी को हम लोग टच पैड बोलते हैं ये भी आपका हाडवेर हो गया कीबोड क्या हो गया वो तो मैंने बताई दिया था टेक्स्ट करने के लिए जो हम लोग क्लिक करते हैं वो हो गया आपका कीबोड ठीक है ये सब बेसिक हाडवेर हो गया सिंपल सिंपल बाकी डीटेल में हम लोग धीरे धीरे देखते जाएंगे अब देखो software आ गया तो software क्या हो गया जिसको हम लोग physically टच नहीं कर सकते हो नन physical होता है कोई program होता है ठीक है वो computer के अंदर होता है उसको आप लोग physical means में touch नहीं कर सकते हो उसको छू नहीं सकते हो तोर मरोड नहीं सकते हो इसका example देख लो operating system, देखो, operating system क्या होता है, operating system एक type का software है, ठीक है, या software बोलो, या combination of software बोलो, जो computer का सारा hardware and software को जोर के रखता है, एक साथ run करता है, देखो, laptop जब आप खोलोगे, तो क्या करोगे, power button दबाते हो न, तो power button दबाते हो, तो boot process होता है, ठीक है, आपका सबसे प system आता है, ठीक है, जब तक operating system सही से काम नहीं चलेगा, तब तक आपका न mouse काम करेगा, न keyboard काम करेगा, ठीक है, जब keyboard काम करना बंद कर देता है, तो क्या होता है, operating system बदलना पड़ता है, जैसे, Windows 7 हम लोगे पुराने laptop में था, Windows 8 आया, ठीक है, उसके बाद Windows 8.1 आया, Windows 10 आ होता है, Windows से जैदा free होता है, Windows में क्या होता है, कि आप लोग सब चीज नहीं कर सकते हैं, कुछ चीज डिनाई कर देता है, compact हो रहा है, Linux क्या करता है, आपको जो करना laptop के अंदर जिस पार्ट में जाना है, वो जाने दिता है, open source है, ठीक है, यह चीज आप लोगों को अभी Linux, यह सब क्या है, operating system, famous operating system, यह सब याद रखो, ठीक है, desktop क्या है, desktop तो computer को भी बोलते है, desktop, यहाँ पर software मैं बोल रहा हो, तो यह चीज समझो, आप लोग laptop सबसे पहले खोले, तो जो screen आप लोगों को दिखता है न, यह screen देखो, यह screen देख रहे हो, यह जो मेरा laptop का screen है, यह screen, यह सब जो screen है, आप लोग laptop सबसे पहले खोलते हो, तो जो चीज आप लोगों को सबसे पहले दिखता है न, वो हो गया desktop, या my computer में जाते हो, तो आप लोगों को desktop दिखता है न, तो वो पहला screen हुआ न, उसी को हम लोग desktop बोलते हैं, ठीक है, program, कोई app हो गया, जैसे laptop में गेम हो गया, मैं presentation बना रहा हूँ, यह PPT हो गया, यह सब क्या है, software है न, Microsoft Excel, Microsoft Word, Internet Explorer, Google Chrome, ठीक है, यह सब क्या हो गया, Microsoft Edge, Internet Explorer बहुत slow था, अभी तो निकाल दिया Microsoft Edge, यह सब बहुत fast होता है, ठीक है, browser है, ठीक है, बहुत, बहुत बहुत तरह के browser होते हैं, हम लोग तो एक ही दो browser यूज़ करते हैं, Google Chrome, फेमस है, ठीक है, मैं आप लोगों को Microsoft Word जब बताऊंगा न, और Microsoft Excel बताऊंगा न, कितना अच्छा यह सब software है, आप लोग यूज़ नहीं करना जानते हो, ठीक है, मैं इ हटाना है, तब क्या करना है, office में color को लोग काम करता है, तो कैसे काम करता है, क्या काम करता है, वो सब, वो सब मैं आप लोगों को छोटा तोर पे बताऊंगा, ठीक है, यह सब famous software हो गया, छोटा-छोटा software भी होता है, बहुत बरा-बरा software होता है, मैं खुद एक-दो software बना चुका हूँ, ठीक है, तो software engineer मेरा title ही है, तो यह सब चीज़े भी हम लोग देखेंगे, एक छोटा सा topic देख लो, ठीक है, यह पहला chapter मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, बस introduction देने के लिए, ठीक है, धीरे-धीरे हम लोग पढ़ेंगे, 10, 12, 14, कितना lecture होगा, मुझे भी लिखते हैं, and, switching on, ठीक है, laptop को हम लोग switch on, ठीक है, इस ओट में लिख रहा हूँ, समझो, तो laptop को हम लोग shut down करते हैं, यह switch on करते हैं, तो क्या process होता है, तो यह सब, आप सब को पता होना चाहिए, बट मैं, sort में बता देता हूँ, हम लोग क्या करते है, laptop को on करने के लिए, ऐसा वाले एक button होता है, ऐसा करके, इसको दबाते हैं, तो आपका laptop खुल जाता है, ठीक है, यह आप दबाओगे, तो उसके बाद आपका photo बना रहेगा, नीचे आएगा username, और एक password, आप लोग username, password डालोगे, और उसके बाद, click करोगे, enter, तो आपका laptop खुल जाएगा, जो username और password नहीं लगा के रखे हो, उनका laptop ऐसे ही खुल जाता है, shutdown करना रहता है, तो क्या करना हो रहता है, तो सारा program पहले close करना होता है, ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ बता सकता है, आप लोग को laptop shutdown करना है, तो ये button भी direct दबा सकते हो, shutdown हो जाएगा, लेकिन normally कभी भी shutdown करना होना, ये button मत दबाना, ठीक है, पहले laptop का सारा program को close करना, फिर laptop के left corner में जाकर click करना, वहाँ पे आप लोगों को shutdown का option दिखेगा, वो चीज़ आप लोगों को देखना है, देखो, ये button देखरो, ये button, ये button, यहाँ पे आप लोग क्लिक करोगे, तो आपका य ये button जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, यहाँ पे power पे आप लोग क्लिक करोगे, तो आपका shutdown आ जाएगा, इस shutdown पे आप लोग क्लिक करोगे, तो आपका laptop बंद हो जाएगा, ठीक है, तो ये चीज़ पूछना नहीं चाहिए, बट आप लोगों के syllabus में, topic में मैंने कहीं देख लिया था, तो मैंने इसलिए आप लोगों को बता दिया, कि shutdown क्या होता है, और starting on क्या होता है, देखो दोस्तो, आप लोगों को basic मैंने बता दिया है, ठीक है, आप लोगों का काफी chapter चलेगा, और धीरे-धीरे हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है, तो computer, computer devices, input devices, output devices, इसलिए के बारे मैंने आप लोगों को बता दिया है, कुछ questions आप लोग इस पर देख लो, इससे आप लोगों को clear हो जाएगा क्या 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 पढ़े हो, ठीक है, और जैसे जैसे मैं पढ़ाते जाओ आप लोग भी comment करते जाना कि कैसा लग रहा है lecture, और आप लोगों को और क्या क्या पढ़ेना है, ठीक है, तो चलो हम लोग कुछ questions देखते हैं, option number C, देखो, ALU भी दिया हुआ, ALU मैंने आप लोगों को नहीं बताया था, तो एक बार थोड़ा यहाँ पे देख लो, देखो, CPU जो होता है ना computer का, उसमें तीन पार्ट होता है, ठीक है, एक होता है आपका memory, एक होता है आपका ALU, और एक होता है आपका control unit, ठीक है, तो देखो, जबी भी हम लोग कोई चीज़ क्लिक करते हैं या कोई data ABC लिखते हैं तो वो memory में जाता है, memory में store हो जाता है, memory में भी दो-तीन चीज़ होता है, RAM होता है, रोम होता है, ठीक है, और cache होता है, ठ इसको कुछ लोग cache भी बोलते है, cache होता है, ठीक है, तो ये तीन चीज़ होता है, तो control unit क्या करता है, memory से निकालता है, data को decode करता है, जो और घटा हो जो भी करना होता है, वो ALU करता है, ALU का full form होता है, arithmetic logical unit, ठीक है, यह सब मैं आप लोगों को धीरे-धीरे बताओंगा, ब arithmetic operation करता है, जो और घटा हो, जो भी करने का काम होता है, गुना भाग वो सब आपका ALU करता है, और control unit क्या करता है, वो memory से fetch करता है, data को, और इसको decode करता है, RAM, ROM, cache क्या होता है, यह भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, एक होता है, random access memory, आप लोग 360 करके कोई app आता है, RAM cleaner कर के app आता है, वो सब download की हो, और वो सब क्या करता है, RAM clean करता है, actual fact मैं बताओ, computer science engineer हो तो मुझे थोरा बहुत पता है, वो RAM clean करने से कुछ खास होता है, आप लोग क्लीन करो गया और वापस वो RAM आ जाता है, वो ठीक है, करो, mobile laptop थोरा fast होता है, उससे, क्या होता है, junk file भी उसस arithmetic logical unit है, CPU का एक हिस्सा होता है, ठीक है, उसको हम लोग बोलते है, nerve, ठीक है, nerve system में ऐसा कुछ बोलते है, ठीक है, ये भी आ सकता है, आप लोग को कभी, अगला question है, a computer consists of, a central processing unit, a memory option, दो दो बारे यहां पे लिखा हुआ, उसको ignore करो, input and output unit, all of above, computer में क्या क्या चीज होता है, CPU होता ही है, memory होता ही है, आप लोग का hard disk होता है, input और output unit, computer में आपका keyboard भी होता है, monitor होता है, सब कुछ होता है, तो आपका क्या हो जाएगा, option D, ठीक है, अभी मैं simple simple question ही करा रहा हूँ, ये simple है, लेकिन ये सब question, जैदा chances रहते हैं, आने का, ठीक है, क्योंकि ये basic question है, which one is the largest space, memory जब मैं पढ़ाऊगा ना, तो इसके बारे मैं भी बताऊँगा, यहाँ पर एक बार देख लो, एक होता है, bit, ठीक है, अभी मैं जो ची बता रहो, चाहू तो आप लोग note कर सकते हो, ठीक हो, ये इस side में लिख देता हूँ, एक होता है, bit, ठीक है, bit क्या होता है, ठीक है, लेकिन हम लोग जितना complex होता नहीं है, देख लो, artificial intelligence का concept अभी भी computer में बहुत हद तक नहीं आया, start ही हुआ, और हम लोग में अपना दिमाग चलता है, artificial intelligence हम लोग का natural intelligence ही है, ठीक है, artificial intelligence कहां से आएगा, तो bit में क्या होता है, computer कभी भी binary पे काम करता है, मतलब या तो 0 व लिखना रहे, तो 1, 1 होता है, 4 लिखना रहे, तो 1, 0, 0 होता है, ठीक है, ऐसे करके होता है, मैं आप लोगो कोई binary number पढ़ाऊंगा, ये चीज़ समझा दूगा, तो वो bit में store होता है, bit, ठीक है, 8 bit को हम लोग बोलते है, byte, ठीक है, ना, 8 bit को याद रखो, bit into 8 करेंगे, तो वो bit होता है, ठीक है, और उसके बाद prefix लगता है, prefix आप लोग physics में unit और dimension में अभिजी सर आप लोगों को पढ़ाए होंगे, और मैंने भी physics में सायद एक बार बताया था, आप लोगों को prefix पता होगा, नहीं पता है तो यहाँ पर एक बार फिर से याद कर लो, kilo, ठीक है, mega, जीगा, टेरा, पेटा, एकसा, ऐसे करके आगे जाता है, हम लोग kilo को क्या बोलते थे, 10 के पावर 3, mega को 10 के पावर 6, जीगा को 10 के पावर 9, टेरा को 10 के पावर 12, पेटा को 10 के पावर 15, मतलब 10 के पावर 3 के multiple में जाता था ना, लेकिन computer science के language में 10 का पावर 3, मतलब 1000 होता है ना, यानि 1000 हुआ ना, लेकिन computer science के language में यहाँ पे 1024 आता है, ठीक है, average उसको 1000 भी लिखते हैं लोग, लेकिन exact 1024 होता है, आप लोग कोहोगे जो 1000 क्यों ने लिखा गया, 1024 क्यों लिखा गया, तो देखो computer science में कभी भी कोई च जलता है, ठीक है, तो 2 के power आप लोग 10 करोगे न, 2 के power 10, ये approach 10 के power 3 के बराबर होता है, ठीक है, 2 के power 10, 1024 होता है, और 10 के power 3, 1000 होता है, इसलिए इन दोनों को लगबख बराबर माना गया है, तो आप लोग कभी भी देखें ना, आप लोग के mobile में जब 8GB का memory card आता था, या 1GB free लिखाता था, तो वो actually में 1024 लिखाता, लिखा के रहता है, ठीक है, तो largest space इस में से क्या हो गया, तो देख लो, सब में byte लगा हुआ, prefix देखो, सबसे बड़ा किसका है, पेटा का है न, option नमर B, ठीक है, आप लोगों को यहाँ पे इस टाइप का भी question पूछेगा, तो मैं अगर memory पढ़ाऊंगा, तो बता दूँगा, अगर नहीं बताओ, तो यहाँ पे जो मैं बताया हूँ, byte, bit, ठीक है, एक hexadecimal करके आता है, यह सब मैं बताऊंगा, kilo, mega, giga, tera, peta, यह सब आप लोग याद रखो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, और ऐसे ही होगा, ठीक अगर इतना है ना कि 50 चैप्टर लोगा ना, तो भी आप लोगों का खतम नहीं होगा, तो ऐसे ही करेंगे अप लोग, important, important मैं आप लोगों को बता दे जाओंगा, देखो, अगला question क्या है, अब paper print out of a document is known as, hard copy इसको बोलते हैं, ठीक है, hard copy, soft copy क्या होता है, देखो, मैं जै करना है, तो वो क्या करेगा, मेरा resume, यानि CV मांगेगा, तो CV देने का दो तरीका है, एक, एक तो जब मैं उसके पास जाओंगा, तो एक print out निकालूंगा, अपना resume का, जिसमें मेरा data लिखा रहागा, और उसको दूंगा, उसको बोलते हाड copy, वो बोलेगा, hard copy of something, soft copy क्या हो का hard copy लाओ, railway का form भरोगे, या कोई चीज का form भरोगे, तो बोलेगा, hard copy भीजो, तो आप कभी भी उसको post office जाओगे, या speed post करो ने, तो वो आप क्या करोगे, hard copy करते हो, और soft copy मांगे, तो इसका मतलब जो आप लोगों को site पे रहा, वहाँ पे आप लोगों को mail कर देना होत है, मैं just बताया था, पीछे skip करके देख लो, अगर नहीं आता है, तो input device है, webcam क्या करता है, आपका चहरा scan करता है, और वो आपके monitor पे डालता है, और वो आप लोग video calling कर रहे हो, तो जहां पे आप video calling कर रहे हो, वहाँ पे भेजता है, तो वो input ले रहा है आपका, मैंने समझ device नहीं होता है, output device नहीं होता है, क्यों, क्योंकि input का काम है, input लेना, output का काम है, output करना, memory unit होता है, CPU का part, ठीक है, अगर exact मैं बोलू न, तो यहां पे थोड़ा ambiguity होता है, कुछ लोग बोलते हैं कि CPU का part होता है, कुछ लोग बोलते हैं, CPU का part नहीं होता है, यह अलग part होता है, CPU और memory दोनों जुरा होता है ठीक है लेकिन ऐसा अगर आप लोगों को option दे दिया जाए तो आप लोग CPU ही मारोगे ठीक है option number D CPU में ऐसे होता है यह हो गया आपका CPU अंदर हो गया ALU CU just मैंने बताया तो और यह आपका हो गया memory ठीक है तो देख लो CPU का एक पार्ट है न चलो आगे बढ़ते हैं which unit converts user data into machine readable form मतलब आप लोग जो कोई भी data डालते हो आप लोग कुछ भी क्लिक करते हो तो machine कैसे उसको read करता है तो वह input unit के through करता है ठीक है यह सब चीज आप लोगों को समझने का दे रही है और उसके बाद वह convert हो जाता है computer समझ जाता है कि वह बंदा क्या type करना चाहता है ठीक है तो वह आपका answer हो जाएगा input unit अगला question है which unit is known as nerve center of computer मैंने आप लोग को कुछ अभी थोड़ा दिर पहले बताया था किसको बोलते है ALU को बोलते हैं अगला question है what type of device is computer keyboard keyboard कैसा device है input device है आप लोग input करते हो ना computer को कुछ देते हो ना keyboard के मदद से चलो आगे देखते हैं which device is used as standard pointing device in a graphic user environment question को थोड़ा ऐसे ही भारी कर दिया है simple सा है बोलना रहा कौन सा device के यूज करके हमलों कहीं पर point करते हैं सबको पता है keyboard अप काईट करते हो नहीं की बोड़ से कुछ क्लिक गरते हो mouse से क्या करतो है? माउस से point करतो हो जैसे यह देखो ऐख रहे हो यह जो point मैं कर रहा हो हूँ क्या चीज से कर रहा हूँ? माउस से ही ने कर रहा हूँ, माउस को मैं आगे, पीछे, उपर, नीचे ऐसे करूंगा, यह चीज मैं किस चीज से कर रहा हूँ, माउस से कर रहा हूँ, ठीक है, तो आपका answer क्या हो जाएगा, माउस, अगला question है, pick the one that is used for logical operation और comparison such as less than, equal to, और greater than, आपको मैंने CPU के बारे में पढ़ाया तो आपको बताया था ना कि आपका जोर घटा गुना भाग comparison यह सब काम कौन करता है, आपका ALU, arithmetic logical unit, ठीक है, option number A, तो देखो, जितना मैंने पढ़ाया, उतना उम्मीद है आप लोगों को सम पूछेगा, देखो, आप लोगों को कुछ logical question पूछेगा, कुछ solve करके question पूछेगा, और कुछ history पर question पूछेगा, history पर कैसा question पूछेगा, कि 5 generation जैसे computer के होते हैं, तो बुलेगा, first generation computer का क्या नाम है, second generation computer का क्या नाम है, इस type का computer किस generation में आया, वो भी अपन देखेंगे, अभी तक जितना मैंने पढ़ाया, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा, computer के बारे में ये चीज़ आप लोग सबको पता होना चाहिए, ठीक है, तो next lecture में हम लोग मिलेंगे, तो हम लोग और depth में जाएंगे, ठीक है, तो चलो, आप लोग थोड़ा like, share, subscribe कर दो, ठीक है, मिलते हैं हम लोग next lecture में, thank you.